सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका मेडिकल दोस्त। मेरे इस मेडिकल दोस्त चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आप कोई अच्छी भूख बढ़ाने के सिरप की तलाश में हैं तो दोस्तों आप समझ लीजिए कि आप सही जगह पहुंचे हैं, क्योंकि दोस्तों आज के वीडियो में हम एक ऐसे बेहतरीन सिरप के बारे में बताने जा रहे हैं जिसकी मदद से मात्र आपको एक हफ्ते के अंदर भूख लगना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों, कई बार हमारी डाइट अच्छी ना होने की वजह से हमारे लीवर डैमेज होने लगते हैं और हमारी भूख जो है धीरे-धीरे करके मरने लगती है। जब हमारी भूख बिल्कुल ख़त्म हो जाती है तो उसके बाद हम लाख कोशिश करते हैं लेकिन हमारा भूख बढ़ता नहीं। तो दोस्तों उन कंडीशन में हमें कोई सिरप लेने की ज़रूरत ही है। तो दोस्तों एक सिरप है Cypon Syrup, जो कि जीनो कंपनी द्वारा इस प्रोडक्ट को मार्केट में बेचा जाता है, जो कि 200 सौ एम एल पैक में आता है। जिसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसका जो कंपोजिशन है cyproheptadine hydrochloride and tricholine citrate, इसमें दो साल्ट डाले गए हैं। Cypon Syrup दोस्तों आज से नहीं, काफ़ी लंबे समय से ये मार्केट में बिकते आ रहा है और इसके रिज़ल्ट लगभग सभी को अच्छा मिलता है। यानी कि जितने लोग इसका इस्तेमाल किए हैं उनको बेटर रिज़ल्ट मिला है। अगर उनकी भूख एकदम ख़त्म सी हो गई है, भूख लगना, तो बिल्कुल इस सिरप के पीने से बढ़ जाता है। दोस्तों 200 सौ एम एल पैक की प्राइस की बात करें तो ये आपको लगभग सौ रुपये में ईज़िली पूरे इंडिया में आसानी से मिल जाता है। दोस्तों Cypon Syrup एक ऐसा बेहतरीन सिरप है जिसके मात्र कुछ दिनों के इस्तेमाल से आपकी मरी हुई भूख कई गुना बढ़ जाता है। दोस्तों इसमें साइप्रोहेप्टाडिन हाइड्रोक्लोराइड डाला गया है जो कि भूख बढ़ाने की एक बेहतरीन साल्ट माना जाता है और ज़्यादातर डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। दोस्तों अगर आप दिन भर में एक दो रोटी भी नहीं खा पाते, जिसकी वजह से आपकी बॉडी धीरे-धीरे गल, गलने लगी है, आपके मांस जो है बिल्कुल पिघलने लगे हैं, हड्डियों के ढांचा आपकी बॉडी दिख रही है, गाल अंदर की तरफ धंसने लग गए हैं, वजन दिन ब दिन कमज़ोर होने लगा है, तो दोस्तों उन कंडीशन में बेझिझक आप इस Cypon Syrup का एक बार ज़रूर इस्तेमाल करें। जैसे कि वीडियो के शुरू में मैंने बताया कि इसके रिज़ल्ट आपको सात दिन के अंदर दिखने लगते हैं। दोस्तों इसे जब आप शुरू में स्टार्ट करते हैं तो आपको दो से तीन दिन हो सके तो ज़्यादा नींद लग सकती है। तो इसके शुरू में इस्तेमाल करने पे ज़्यादातर लोगों में इस तरह की समस्या देखी जाती है, लेकिन दोस्तों इस सिरप को आप जैसे जैसे आगे इस्तेमाल करेंगे वैसे वैसे आपकी ये समस्या दूर हो जाती है। दोस्तों इस सिरप का इस्तेमाल बच्चे हों, बड़े हों या फिर बूढ़े हों या फिर महिला वर्ग की महिला हों, सभी वर्ग के लोग इस सिरप का इस्तेमाल करके अपनी भूख को कई गुना बढ़ा सकते हैं और अपने शरीर को काफ़ी ज़्यादा हेल्दी बना सकते हैं। दोस्तों कई बार आ, कुछ उल्टा सीधा खाने की वजह से हमारा जो भूख लगने का सिस्टम है बिगड़ जाता है। दोस्तों आपको क्या करना चाहिए, अगर आप सुबह 10 बजे नाश्ता करते हैं तो रोज़ाना 10 बजे या 8 बजे 9 बजे जब आपका टाइम सेट है उसी टाइम पे नाश्ता करें। दोपहर का खाना अगर 1-2 बजे खाते हैं तो उसी टाइम पे खाएं। कई बार क्या होता है दोस्तों, काम ज़्यादा बढ़ने की वजह से हम अपने खाने की ओर ध्यान नहीं दे पाते हैं और धीरे-धीरे करके हमारा खाना का टाइम जो है चेंज हो जाता है और हमारी भूख जो है मर जाती है और हमें जिस वक्त हम चाहते हैं कि हम खाना खा लें तो उस वक्त हमें भूख नहीं लगती। तो दोस्तों इन बातों का ज़रूर ख्याल करें। अगर जिस टाइम आप नाश्ता करते हैं रोज़ाना उसी टाइम नाश्ता करें और जिस टाइम अगर दोपहर का खाना खाते हैं तो उसी टाइम दोपहर का भी खाना खान खाया करें, क्योंकि अगर दोस्तों पैसा तो आदमी बहुत ज़्यादा कमाता है, लेकिन अगर आप टाइम निकाल कर खाना नहीं खाएंगे तो आपके शरीर जो है दिन ब दिन कमज़ोर होती जाएगी। और आपके पास अगर लाखों रुपए हैं, अगर आपके पास सेहत नहीं है तो दोस्तों समझ लीजिए कि उन पैसों का कोई मतलब नहीं है और आप अपनी सेहत को बनाने के लिए ढेर सारे पैसे भी बर्बाद करने लगते हैं। तो दोस्तों Cypon Syrup एक बहुत ही पुराना ब्रांड है जो कि आज भी मार्केट में डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं और लोगों के भूख और वज़न और पिचके हुए गाल को फुलाने में Cypon Syrup काफ़ी मदद करता है। दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी डोज़ की और किन लोगों को हम दे सकते हैं। दोस्तों जैसे मैंने बताया कि इसे हम बच्चे हों या बड़े हों या फिर बुज़ुर्ग लोग हों या फिर महिला हों, अगर इन वर्गों में किसी को भी भूख नहीं लगती तो उन तरह के लोगों को इस सिरप को हम बेझिझक दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस सिरप को देने से पहले आप अपने करीबी डॉक्टर से एक बार ज़रूर सलाह ले लें, क्योंकि दोस्तों सलाह ले लेंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा और आपके जो करीबी दो डॉक्टर हैं वो भी मना नहीं करेंगे इस सिरप को इस्तेमाल करने के लिए। दोस्तों इसकी डोज़ की बात करें तो बच्चों में हम इसे दो या तीन साल के बच्चों को 5 एम एल दिन भर में दो बार दे सकते हैं। यहीं दोस्तों चौदह पंद्रह साल के लोग हैं या फिर अट्ठारह साल के लोग हैं, वो 10 एम एल दिन भर में दो बार ले सकते हैं। महिला लोग भी दिन भर में दो बार इसे 10 एम एल पी सकती हैं। तो दोस्तों इस तरह करके इसका डोज होता है। और साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो दोस्तों इसमें डाले गए साल्ट से अगर आपको एलर्जी होती है तो उन कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल ना करें। दोस्तों ज़्यादातर इसके साइड इफ़ेक्ट ये देखे जाते हैं कि शुरू में जब जो लोग नया इसको इस इस्तेमाल करते हैं नए लोग, तो उन्हें नींद लगती है एक दो दिन, जो कि आगे चलकर धीरे धीरे ठीक हो जाता है। और दोस्तों इसे कभी भी कंटिन्यू ना इस्तेमाल करें, इसे एक दो फाइल इस्तेमाल करें, फिर उसके बाद बंद कर दें, फिर देखें कि भूख लगना आपका गड़बड़ हो गया है तो फिर दोबारा स्टार्ट करें। क्योंकि दोस्तों अगर आप इसे कंटिन्यू दो से तीन महीने लगातार इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपको इस सिरप की लत भी लग सकती है। तो दोस्तों इसीलिए डॉक्टर इसे गैप करके इस्तेमाल करने के लिए बोलते हैं। तो ये था दोस्तों Cypon Syrup के बारे में सब कुछ। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल।